अस इसराइल और मिस्तर की सेना के बीच गोलीबारी हुई है और इस दोरान मिस्तर के एक स्थैनिक की मौत हो गई है ये घटना पश्चिम एशिया में बहुत बड़ा तनाव पैदा कर सकती है क्योंकि अब इसराइल को एक और फ्रेंट खुलने का पूरा डर सता रहा है आखि इसराइल की राजधानी तेल अवीब में जन्वरी के बाद सबसे बड़ा हमला हुआ है ये रॉकेट अटाक के बाद उठ रहा धुमा है तेल अवीब में अजीब सी दहशत पहली हुई है घाज़ा से कत्यूशा रॉकेट फायर करके हमास ने साबिद कर दिया है कि वो खत्व नहीं हुआ है घाज़ा के रॉकेट में सुरंगों के अंदर और सुरंगों के बाहर एक बार भेर लैस हो चुके हैं हमास की रॉकेट फोर्स लगातार अक्टिव है इस्रेल में लगातार साइरन बज रहे है घाज़ा में हमास की फायरिंग फावर में कोई कमी नहीं आई है हमास की इस हमले के बाद इसज्रेल ने रफ़ा केम्प में कोरा मचा धिया तेल अवीब पर हमले के बाद इसरेल के हिलीकॉप्टरों ने रफ़ा पर हेलफ फायर मिसाईलों की बारिश कर दिया करीब 40 लोगों के मरने के खबर है रात भर रफा का ये राहत कैम्प जलता रहा लाशे निकाली जाती रही ये सिलसिला सुबा भी जारी रहा रफा दक्षन घाजा में वो जगह है जहां करीब 12 से 15 लाक लोग मौजूद है क्योंकि इस्रेल ने पूरा उत्री और मध्य घाजा खाली करा लिया है इस्रेल ने रफा पर जो मौत की बारिश की उसकी वज़ा तेल अवीद पर हुए हमले से जादा हमास का एक बहुत बड़ा हमला है जो जबालिया मैं किया थे मारे इस्रेली सैनिक हमास का खूनी हमला जरा इस वीडियो को देखिए हमास के लड़ा के एक सुरंग से इस्रेली सैनिक को गसीट कर बाहर की तरफ ले जा रहे है हमास ने अपने इस वीडियो में दावा किया है कि हमने सुरंग युद में इस्रेली सैनिकों को ना सिर्फ जान से मार डाला है बलकि कई इस्रेली सैनिकों को बंधक बना लिया है उनके हंथियार भी जब्द कर लिया है ये वीडियो उत्तरी गाजा के जबालिया कैम्प का बताया जा रहा है हम आपको एक एनिमेशन के जरीय बताते हैं कि आखिर हमास ने इसरेली सैनिकों को एतनी आसानी से कैसे मार डाला क्योंकि इसरेली सैनिकों के पास ना सिर्थ घातक हतियार और हाई टेक्नलोजी मौजूद थी बल्कि मरकावा टैंक और फुल बैकप पीछे से मौजूद था हमास के दर्जन भर लडाकों ने सबसे पहले जान बूच कर सुरंग में अपनी लोकेशन इसरेली सैनिकों को दिखा दी जैसे ही इसरेली सैनिकों को लगा कि सुरंग के अंदर दर्जनों हमास के लडाके चिपे हैं वो तुरंद घातक हत्यारों के साथ सुरंग में घुस गए सुरंग में इस्रैली सेना के स्पेशल योनिट के कमांडो घुसे थे जैसे हमास का बीचा करते हुए इस्रैली सेनिक सुरंग में घुसे तब ही सुरंग में हमास ने जोरदार थमाते कर दिये और उन पर गोलियों की बॉचार कर दी हमास ने दाबा किया है कि उसने इस्रेल के कई सैनिकों को सुरंग में मार डाला है और इस्रेल के स्पेशल फोर्स के कमांडोस को बंधट बना लिया है अलक कसम ब्रिगर्ड्स के प्रवक्ता अबू उबैदा ने कहा हमारे लड़ाकों ने इस्रेली सैना को लालच देकर एक सुरंग के अंदर हमला करवाया और फिर इस्रेली सैनिकों को मा डाला कानू वला जालू लिकुवात अधू बिलमिर्साद अबruk लगफ़ उया मृजवफ़ लगमीन लामधु इ उफ्वा इस्रेली सैना में है लिलमिर्स उे झाल इस्रेली का राल्य सैनिकों कहा ईस्रेली वण्यर याली सैना सिर्धे लिक ऋम्णमें लखर्शर के लिlorस्या रमारaces लाला खून के आंसु रोए नेतन्याहो दो सो दिन बाद बदला साथ अक्टूबर दो हजार तेईस के बाद से इसरैली सेना गासा पट्टी को 80 फीसदी तक तबाह कर चुकी है लेकिन हमास के लड़ाकों को खत्प नहीं कर पाई है 200 दिन की जंग के बाद भी हमास के लड़ाके ना तो हार मान रहे हैं और ना ही इसरैली सेना पर हमला करने से चूक रहे है हैरानी की बाद तो ये है कि हमास के लड़ाके अब उन जगों पर हमला कर रहे हैं जहां नेतन्याहो दुनिया के सामने दावे कर रहे थे कि उत्तरी घाजा और जबालिया इलाके से हमास के लड़ाकों का पूरी तरह से खात्मा कर दिया गया है खबर से निकला हमास जबालिया में फसा इस्रेल इस वक्त इस्रेली सैनिक रफा, उत्तरी घाजा, दक्षणी घाजा गाजा सिटी और मद्धिर गाजा में जंग कर रहे हैं पश्यमी देशों के वार्ट एक्सपर्ट साफ कह रहे हैं कि 200 दिन से जादा की जंग के बाद इस्रेल रफा में फस गया है जरा देखिए हमास के लड़ाके हाथों में हत्यार लिए एक बर फिर से इस्रेल के खिलाब एक जुट हो चुके हैं जनाजे में उम्री भी साबित कर रही है कि भले ही इस्रेल दस हजार से जादा हमास के लड़ाकों को मार चुकी है लेकिन हमास के लड़ाकों की संध्या में जरा भी कमी नहीं आई है शायद यही वज़े है कि रफा में इस्रेल के भीशन हमले के बावजूद हमास की लड़ाकों कुख्शंता में कमी नहीं है 6 माई 2024 से दक्षणी गाजा के शहर रफा में इस्रेली सेना ने हमले शुरू किये रफा में 20 दिन से ज़्यादा की भीशन जंग में इस्रेल की IDF ने हमास के 70 ठेकानों पर हवाई हमले किये इस्रेल की IDF ने दावा किया है कि उसके सैनिकों ने मरकावा टैंक और भारी हथ्यारों के साथ रफा में ग्राउंड ओपरेशन किये है जो सफल रहे है IDF का कहना है कि इस्रेल के इस ओपरेशन में 50 से ज़्यादा हमास लड़ा के पूर्वी रफा में मारे गये है इसके अलाबा हमास की दर्जुनों सुरंगों को तबाह कर दिया ध्या है इस्रेल ने भीशन हमलों की वज़े से रफा से आठ लाक फिलिस्तीनी भागने के लिए मजबूर हो गये और चलिए वक्त एक छोड़े से ब्रेक का आप देखते रही है प्रदेश का नमबर वन न्यूस चैनल न्यूस 18 राजस्तान